Clause Analysis टॉपिक में हम बात करेंगे। देखिए, एक्चुअल में हमारे पास सेंटेंस एक कॉन्सेप्ट है, बड़ा कॉन्सेप्ट, और सेंटेंस के तीन तरह के टाइप्स होते हैं, सिंपल सेंटेंस, कंपाउंड सेंटेंस और कॉम्प्लेक्स सेंटेंस। अब सिंपल सेंटेंस किसे कहते हैं, कंपाउंड किसे कहते हैं और कॉम्प्लेक्स किसे कहते हैं। नाम तो तीन प्रकार के निकाल दिए, तो ये पता कैसे लगता है या होते क्या हैं। तो सिंपल सेंटेंस वह होता है जिसमें एक मैन क्लोज हो, इसमें एक क्या हो, ऐसा एक ही, एक ही मैन क्लोज हो, इसमें एक ही मैन क्लोज हो। और ये मान के चलें कि मैन क्लोज हमेशा फाइनाइट ही होता है, ये अलग से कहने की बात नहीं होती है। चाहे कह लो मैन क्लोज होता है और मैन क्लोज हमेशा क्या होता है, फाइनाइट होता ही है। जो मैन क्लोज हुआ वो निसंदेह फाइनाइट है, या उल्टा मान लो नॉन फाइनाइट क्लोज की मैन हो ही नहीं सकता। नॉन फाइनाइट क्लोज कभी भी मैन नहीं हो सकता, चाहे आप दाएँ बाएँ कहीं कोई ज्ञान लिख लो, ये बेसिक ज्ञान है भाषा का, ये बेसिक फंडामेंटल ज्ञान है। क्या बेसिक ज्ञान है? नॉन फाइनाइट क्लोज कभी भी मैन नहीं हो सकता है। ये बेसिक ज्ञान का मैटर है। Non finite clause, non finite clause है ये नेवर मैन क्लोज, ये कभी भी मैन क्लोज नहीं हो सकता है। नॉन फाइनाइट वाले जिनमें टेंस नहीं होते, नॉन फाइनाइट का मतलब इन्फिनिटिव वाले, जेरंड वाले, पार्टिसिपल जो नाम होते हैं। आप ये नाम सुनते हैं, इन्फिनिटिव आ गया, ये जेरंड हो गया, ये पार्टिसिपल हो गया, प्रेजेंट पार्टिसिपल, पास्ट पार्टिसिपल, ऐसे जो भी नाम है, ये सारे नाम किस बड़े नाम में आते हैं? Non finite. नॉन फाइनाइट एक बड़ा टर्म जिसमें चार तरह की आप भाषा सुनोगे, या तो सुनोगे इन्फिनिटिव, या सुनोगे पार्टिसिपल, फिर वहां दो नाम होते हैं, प्रेजेंट पार्टिसिपल, पास्ट पार्टिसिपल, या आप नाम सुनोगे जेरंड। ऐसी जो टर्मिनोलॉजी आप कहीं भी सुनेंगे तो वो निसंदेह कैसी कहानी है, नॉन फाइनाइट क्लोज की कहानी है, और ये कभी भी मैन नहीं हो सकता, ये कभी भी स्वयं मैन हो ही नहीं सकता।
ये बेसिक ज्ञान है कि हमारे पास सेंटेंस में तीन तरह के नाम चलते हैं, सिंपल, कंपाउंड और कॉम्प्लेक्स सेंटेंस। सिंपल सेंटेंस वह है जहां केवल एक ही मैन क्लोज होता है और मैन क्लोज हमेशा क्या होता है, फाइनाइट ही होता है, अंडरस्टूड सी बात है। या पहले मैं इस वाली बात के थोड़ा बारे में बता दूं, दाएं बाएं मैं एक्स्ट्रा बता रहा हूं बात। एक बेसिक ज्ञान आप समझ के रखो, ये बेसिक जानकारी है भाषा की। और क्या बेसिक ज्ञान है? नॉन फाइनाइट क्लोज कभी भी क्या नहीं हो सकता, मैन नहीं हो सकता। अब एक हमारे पास नॉन फाइनाइट की भांति दूसरा नाम क्या चलता है, फाइनाइट क्लोज। फाइनाइट क्लोज में दोनों बातें हो सकती हैं। फाइनाइट क्लोज है वो मैन भी हो सकता है, फाइनाइट क्लोज मैन भी हो सकता है, और फाइनाइट क्लोज क्या हो सकता है, सबऑर्डिनेट भी हो सकता है। मैन क्लोज की भांति दूसरा क्या नाम होता है, सबऑर्डिनेट। एक तो होता है मैन क्लोज, एक होता है सबऑर्डिनेट क्लोज। सबऑर्डिनेट को चाहे आप डिपेंडेंट कह दो, एक ही बात है। इनके पर्यायवाची नाम भी होते हैं, वो भी दो मिनट बता दूंगा बाद में। अधिक लोकप्रिय ये नाम चलते हैं। मैं Class में बार बार ऐसे नाम ही बोलूंगा, सबऑर्डिनेट क्लोज और मैन क्लोज। मैन को हम प्रिंसिपल क्लोज भी कह देते हैं, इंडिपेंडेंट भी कह देते हैं, वो तीन तरह के नाम से बोलते हैं। हालांकि आपको बातें सारी पता होनी चाहिए। पेपर में आपको मैन क्लोज नाम भी लिखा मिल सकता है, या इंडिपेंडेंट नाम भी दिख सकता है, या प्रिंसिपल क्लोज नाम भी पढ़ने में आ सकता है। ये तीनों एक ही चीज़ है। और ऐसे यहाँ पे नाम हो सकता है सबऑर्डिनेट क्लोज या डिपेंडेंट क्लोज, ऐसे नाम यहाँ चलते हैं। एक बार नाम हम सारे बाद लिख लेंगे, मोटी मोटी हम मैं Class में से बार बार मैं ये नाम अधिक बोलूँगा, मैन क्लोज या सबऑर्डिनेट क्लोज। तो जो क्लोज फाइनाइट होता है वो मैन क्लोज भी हो सकता है और वो सबऑर्डिनेट क्लोज भी हो सकता है। यानी फाइनाइट तो दोनों में हो सकता है, मैन भी हो सकता है और सबऑर्डिनेट भी, पर नॉन फाइनाइट कभी भी क्या नहीं हो सकता, मैन नहीं हो सकता। ये तो बेसिक ज्ञान है।